जय हिंद साथियों, welcome to self study classes Vishwamit Jain YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज के भी इस वीडियो में हम कृषि और मृदा के बारे में जानेंगे, ठीक है। जो भी आपके पर्यावरण से संबंधित जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न बनते हैं कृषि से संबंधित, उनके बारे में आज हम यहाँ पर जानेंगे, ठीक है। तो इसमें हम आज क्या क्या पढ़ेंगे वो वो भी देख लो। कृषि क्या है, कृषि की पद्धतियाँ, कृषि के प्रकार, निर्वाह कृषि, वाणिज्यिक कृषि, पालन, है ना, कृषि को प्रभावित करने वाले कारक, फसलों के प्रकार, विदेशी फसलें और मृदा संरक्षण, मृदा के प्रकार, मृदा, ये सारी की सारी चीजें जानेंगे और साथ ही अभ्यास प्रश्न भी यहाँ पर हम करेंगे इसके बाद में, ठीक है। तो सबसे पहले बात यही आती है दोस्तों कि कृषि क्या है, ठीक है। तो कृषि क्या है? जब मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए फसल उगाता है, है ना, फसल उगाता है, फल सब्जियां उगाता है, तो फूलों को उगाता है या फिर उपरोक्त जो है क्रियाओं के साथ पशुओं को पालता है, तो समस्त क्रिया कृषि कहलाती है, ठीक है। कृषि एक प्राथमिक क्रिया है जिसमें प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग मनुष्य अपनी आवश्यकताओं हेतु उत्पादन करता है। ये चीज सभी को पता है। पौधे हमारे भोजन के मुख्य स्रोत हैं। उनसे भोजन प्राप्त करने के लिए हमें उन्हें मिट्टी में जो है उगाना पड़ता है। जब हम एक ही तरह के पौधे बड़े पैमाने पर उगाते हैं तो उसे क्या कहा जाता है? फसल कहा जाता है। तो ये चीज तो आपको यहाँ पर समझ में आ गई होगी कि कृषि क्या है और फसल क्या है, ठीक है। ये सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पर समझनी है। देखते हैं दोस्तों कृषि पद्धतियों के बारे में। तो फसल उगाने के लिए मनुष्य को कई चरण अपनाने पड़ते हैं। इन चरणों को कृषि पद्धतियां कहते हैं, ठीक है। ये पद्धतियां देखो, सबसे पहले आपकी पद्धति आती है मिट्टी तैयार करना, ठीक है, जोत कर, बखर कर, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं। तो मिट्टी को तैयार करना सबसे पहली पद्धति जो होती है। फिर बुआई होती है, फिर खाद एवं उर्वरक देना, है ना, इस प्रकार से उर्वरक, ये सारी की सारी जो पद्धतियां हैं। तो मिट्टी तैयार करने में सबसे पहले हम देखेंगे कि यह पद्धति सबसे पहली पद्धति और अत्यंत महत्वपूर्ण पद्धति है। इस प्रक्रिया में मिट्टी को पोला या फिर भुरभुरा बनाया जाता है ताकि मिट्टी के अंदर मौजूद पोषक पदार्थ जो है ऊपर आ जाएं और पौधे उनका उपयोग कर अच्छी फसल दे सकें। यह प्रक्रिया हल से, कुदाल से या फिर कल्टीवेटर से की जाती है। बुआई देख लो, मिट्टी में बीज बोने की प्रक्रिया बुआई कहलाती है। यह फसल उत्पादन का सबसे महत्वपूर्ण चरण है। किसान अच्छी गुणवत्ता अधिक उपज देने वाले बीज कीप जैसे औजार या फिर सीड ड्रिल की सहायता से बोते हैं। बीजों के बीच में न्यूनतम निश्चित दूरी होनी चाहिए ताकि सभी बीजों को समान रूप से सूर्य प्रकाश, पोषक तत्व, पानी मिल सके।
खाद एवं उर्वरक देना, लगातार फ़सलें उगाने से मिट्टी में पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। इस कमी को पूरा करने के लिए उसमें खाद और उर्वरक डालते डाले जाते हैं। तो यहाँ पर खाद देखेंगे सब सबसे प्रकार की कि खाद कितने प्रकार के होते हैं। यह एक जैविक पदार्थ है जो पौधों या जंतुओं के अपशिष्ट से बनती है। तो यहाँ पर देखो खाद के प्रकार, एक गोबर की खाद, एक कंपोस्ट और एक हरी खाद। तो गोबर की खाद क्या है दोस्तों? यह सबसे पहले हम गोबर की खाद के बारे में जानेंगे। यहाँ पर देखो, यह जंतुओं के मल, मूत्र एवं कूड़े करकट को गला सड़ाकर तैयार की जाती है गोबर की खाद। कंपोस्ट देखो, यह फल सब्जियों के कचरों के द्वारा तैयार की जाती है कंपोस्ट खाद। फिर देख लेते हैं हरी खाद, सनई और ग्वार, मूंग, उड़द जैसे पौधे खेतों में उगाए जाते हैं और फूल आने पर उनको खेतों में पलट दिया जाता है है ना। लेग्यूमिनस, मटर कुल के पौधों की हरी फ़सल उगाना, ये सारी की सारी क्या होती है, हरी खाद होती है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझनी है। उर्वरक देखो दोस्तों, ये रासायनिक पदार्थ हैं। उर्वरक क्या है? रासायनिक पदार्थ हैं। ये एक पोषक तत्वीय जो है भी होते हैं, जैसे यूरिया, पोटास, बहुपोषक तत्वीय भी जैसे एनपीके, है ना। ये सारे के सारे क्या होते हैं, पोषक तत्वीय होते हैं। नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम। ज्यादा उर्वरकों के प्रयोग से मिट्टी की उर्वरता कम हो जाती है। तो सबसे पहले बात तो यही चीज आपको रखना है कि उर्वरक कौन कौन से, यूरिया हैं, पोटास हैं, है ना, और बहुपोषक तत्वीय हैं, इनको याद रखेंगे। अगला देखेंगे, एक फसल के बाद दूसरी किस्म की फसल लगाने को क्या कहा जाता है, फसल चक्रण कहा जाता है। फसल चक्रण, जिससे क्या होती है, पोषक तत्वों की पूर्ति हो जाती है। अगर आपसे पूछा जाए कि फसल चक्रण क्या है, अगर क्वेश्चन आ जाए कि फसल चक्रण क्या है, तब आपको आसानी से बताना है कि एक फसल के बाद दूसरी फसल को लगाने या उगाने को क्या कहा जाता है, फसल चक्रण कहा जाता है, ठीक है। दाल वाले पौधे मिट्टी में नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। दाल वाले पौधे जो होते हैं वो क्या करते हैं, जैसे ले लो मसूर, है ना, चना, ये सभी दाल वाले पौधे हैं। और ये दाल वाले पौधे जो करते हैं, अरहर, नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं मिट्टी में। ये चीज आपको याद रखनी है। आपसे अगर पूछा जाए कि निम्न में से बताइए कौन सा पौधा मिट्टी में नाइट्रोजन का को स्थिरीकरण करता है, तब आपके सामने चार विकल्प होंगे और आपको पता होनी चाहिए कि जो दाल वाले जितने भी पौधे होते हैं वो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं, ठीक है। नाइट्रोजन का स्थिरीकरण देखो, दाल वाले पौधों की जड़ में राइजोबियम नाम का एक जीवाणु पाया जाता है। राइजोबियम नाम का एक जीवाणु पाया जाता है जो वायुमंडलीय, जो वायुमंडलीय नाइट्रोजन को नाइट्राइट या नाइट्रेट में परिवर्तित करता है, जिसे पौधे आसानी से ग्रहण कर लेते हैं, ठीक है, ग्रहण कर लेते हैं।
और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण शैवालों द्वारा भी होता है। अब एक चीज यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं दोस्तों आपके कि दाल वाले पौधों की जड़ों में कौन सा जीवाणु पाया जाता है, तब आपको याद रखना है राइजोबियम, ठीक है। और नाइट्रोजन का स्थिरीकरण किन के द्वारा होता है, तो शैवालों के द्वारा होता है। ये चीज भी आपको याद रखनी है। यहाँ से दो क्वेश्चन आपके क्लियर हो जाती है। क्वेश्चन पूछा भी गया है नाइट्रोजन का स्थिरीकरण कौन करता है, तब वहां पर कवक भी दिया रहता है, शैवाल भी दिया रहता है, उपर्युक्त दोनों भी, तो शैवाल आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। पौधों के लिए आवश्यक पोषक तत्व carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, magnesium, जस्ता, लोहा, तांबा इत्यादि जो है ये पोषक तत्व की आवश्यकता होती है पौधों के लिए, ठीक है। ये चीज आपको समझनी है। अब दोस्तों बात कर लेते हैं अपन सिंचाई की। विभिन्न अंतराल पर खेत में पानी या फिर जल देना क्या कहलाता है, सिंचाई कहलाता है। पौधे में लगभग 90% जल होता है, पौधों के लिए जल आवश्यक है। अब देखना यहाँ से क्वेश्चन फिर आपका क्लियर हो जाता है कि पौधों में लगभग कितने प्रतिशत जल होता है, 90%। खनिजों और उर्वरकों का अवशोषण जल द्वारा ही होता है। जल के बिना अंकुरण नहीं होता। जल फसल को पाले और गर्म हवा से बचा सकता, बचा कर रखता है। जल का अवशोषण पौधों की जड़ों द्वारा होता है, ठीक है। पौधों के लिए जल की आवश्यकता निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करती है। एक तो फसल की किस्म, मिट्टी का प्रकार और ऋतु। ये निम्न प्रकार से अगर आपसे पूछा जाए कि पौधों के लिए जल की आवश्यकता किन कारकों पर निर्भर करती है, तब आपको बताना है फसल की किस्म के आधार पर भी, मिट्टी का प्रकार भी, ऋतु के आधार पर भी, ठीक है। तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट बात कर लेते हैं सिंचाई के स्रोत नदियां, नहर, कुएं, तालाब, जलकूप, ये सभी सिंचाई के स्रोत माने जाते हैं, ठीक है। ये चीज आपको याद रखनी है और ये महत्वपूर्ण चीजें हैं कि 90% जो होता है पौधों में जल होता है। खनिजों और उर्वरकों का अवशोषण भी जल करता है, ठीक है। जल के बिना अंकुरण नहीं होता। जल फसल को पाले और गर्म हवा से बचा कर रखता है। जल का अवशोषण पौधों की जड़ों द्वारा होता है, है ना। फसल की और जल, पौधे के लिए जल की आवश्यकता फसल की किस्म कर, मिट्टी के पर प्रकार पर और ऋतु पर, इन पर निर्भर करता है, ठीक है। बात कर लेते हैं सिंचाई की आधुनिक विधियां, है ना। सिंचाई की आधुनिक विधियों के बारे में छिड़काव तंत्र।
अब सबसे पहले तो आता है छिड़काव।
छिड़काव तंत्र यानी कि इस विधि के द्वारा पाइपों के द्वारा जल को फव्वारे के रूप में फसलों पर छिड़का जाता है, छिड़काव तंत्र, ठीक है। इस प्रकार से आप देख सकते हैं ए, है ना। नेक्स्ट बात कर लेते हैं दोस्तों टपकन या फिर ड्रिप तंत्र। इस विधि के द्वारा जल को पाइपों के द्वारा बूंद बूंद करके पौधों को जड़ों में गिराया जाता है। इस विधि में जल बिल्कुल व्यर्थ नहीं होता, इसलिए सबसे अच्छी सिंचाई की जो विधि मानी जाती है वो ड्रिप तंत्र या टपकन मानी जाती है, ठीक है। इस प्रकार से आप देख लें, बूंद बूंद करके पौधे में जो है दिया जाता है। तो खरपतवार और कीटों से सुरक्षा यहाँ पर अब हम देखेंगे। तो खरपतवार खेतों में प्राकृतिक रूप से उगने वाले अवांछित पौधे क्या कहलाते हैं? खरपतवार कहलाते हैं। ये पौधे जल पोषक तत्वों आदि को अवशोषित कर लेते हैं, जिससे मुख्य जो फ़सल है वो कमज़ोर हो जाती है। इनको जुताई करके उखाड़ कर या काट कर निगल दिया जाता है, इसे क्या कहा जाता है? निराई कहा जाता है। खरपतवार को उखाड़ कर काट कर जैसे भी अलग किया जाता है तो इसे क्या कहा जाता है? निराई। ठीक है। अब एक चीज क्वेश्चन पूछा जाता है, इनको खत्म करने के लिए एट्राजिन टू फोर डी जैसे रसायनों का प्रयोग किया जाता है। एक क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों, यहाँ से कई प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं कि अगर आपसे पूछा जाए कि खेतों में प्राकृतिक रूप से अवांछित पौधे जो उगते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, तो आपका उत्तर होगा खरपतवार। ठीक है। अब इनको खत्म करने के लिए कौन सा एट्राजिन प्रयोग किया जाता है, कौन सा रसायन प्रयोग किया जाता है, तब आपका उत्तर होगा टू फोर डी। या टू फोर डी का प्रयोग किस लिए किया जाता है, तब आपका उत्तर होगा खरपतवार को नष्ट करने के लिए, है ना, किया जाता है। ये चीज याद रखनी है। अब यहां से आपको कीट, कीट फसलों, कीट भी फसलों को नुकसान पहुंचाती है, जैसे टिड्डा, है ना, ये पत्तियों को काट देते हैं, तनों और फलों में छेद कर देते हैं या फिर उनका रस चूस लेते हैं। तो इनको दूर करने के लिए मैलाथियान, लिंडेन और थायोडान नामक कीटनाशक जो है इसमें कृमिनाशकों का प्रयोग किया जाता है। तो ध्यान रखने वाली बात है कि ज़्यादा रसायनों के प्रयोग से फसलों को, मिट्टी को जो है और मनुष्य को, सभी को नुकसान पहुंचता है। कटाई देख लो, फसल के पक जाने पर उसको काटना कटाई कहलाता है। कटाई दराती या हार्वेस्टर से की जाती है, है ना। फसल कट जाने के बाद उसके बीजों या दानों को अलग करना थ्रेसिंग कहलाता है। ठीक है, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया, फसल कट जाने के बाद उसके बीजों या दानों को अलग करना क्या कहलाता है, तब आपका उत्तर होगा थ्रेसिंग। ठीक है, अभी अब दराती देखते हैं। दराती जिसे हंसिया बोल देते हैं आप लोग गांव में, हंसिया। ठीक है, ये हंसिया, दराती या फिर हार्वेस्टर और ये थ्रेसर है। तो ये आपके अलग-अलग आप देख सकते हैं। कहीं-कहीं या बहुत बड़े खेतों में कटाई और थ्रेसिंग एक साथ जो है एक मशीन की मदद से होती है, जिसे कम कॉम्बाइन कहते हैं, कॉम्बाइन, है ना। तो ये आप देख सकते हैं इस प्रकार से। और भी देख लेते हैं इस प्रकार से भंडारण, बीजों दानों को अधिक समय तक उपयोग के लिए उनको क्या किया जाता है, भंडार करके रखा जाता है। बीजों, दानों, चूहों, कीटों, सूक्ष्मजीवों से सुरक्षित रखा जाता है। बीजों को पहले सुखाया जाता है ताकि उनमें से नमी हट जाए। बीजों को बोरों में बंद करके उनके गोदामों में रखा जाता है। सूक्ष्म जीवों, चूहों, कीटों से रक्षा करने के लिए उनका रासायनिक उपचार भी किया जाता है। घरों में बीजों को सुरक्षित रखने के लिए नीम की सूखी पत्तियों के साथ जो है रखा जाता है, ताकि फिर माचिस की तीलियां भी रखते हैं उसी में।
तो ये सारी की सारी चीजें देख लेना। कृषि के प्रकार, निर्वाह और वाणिज्यिक। कृषि के प्रवाह, प्रकार, निर्वाह और वाणिज्यिक। देखो कृषि मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, एक तो होती है निर्वाह कृषि और एक होती है वाणिज्यिक कृषि, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन यहाँ से पूछा जाए कि कृषि कितने प्रकार की होती है, तो प्रमुख रूप से, मुख्य रूप से दो प्रकार की, एक तो निर्वाह कृषि जो कि जीविका चलाने के लिए है ना, जीवन निर्वाह के लिए की जाती है, और एक वाणिज्य जिसका व्यापार करने के लिए की जाती है, ठीक है। तो निर्वाह कृषि किसान जो है अपनी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए करता है। निर्वाह कृषि पुनः दो प्रकार की होती है दोस्तों, एक होती है गहन निर्वाह कृषि और एक होती है आदिम निर्वाह कृषि, है ना। गहन निर्वाह कृषि में किसान छोटे-छोटे खेतों पर अपनी जो है आवश्यकता अनुसार चावल, गेहूं, मक्का, दलहन आदि को उगाता है। आदिम निर्वाह कृषि दो प्रकार की होती है, एक तो स्थानांतरी झूम कृषि और एक होती है चलवासी कृषि। ये चीज आपको समझनी है दोस्तों, ये स्थानांतरी झूम कृषि कई बार पूछी जाती है। ये आदिम निर्वाह कृषि दो प्रकार की होती है, कौन-कौन सी होती है? एक तो स्थानांतरी झूम कृषि होती है और एक चलवासी पशुचारण, है ना। तो स्थानांतरी कृषि में वनस्पति को साफ कर उनको जलाकर खेत बनाए जाते हैं। इस कृषि में किसान हल का प्रयोग नहीं करता। वनस्पति को जलाने से मिट्टी की उर्वरता बढ़ जाती है, है ना। और इस कृषि में एक खेत पर जो है कई सारी फसलें जैसे मक्का, चावल, सब्जियां आदि उगाई जाती हैं। एक बार फसल काटने के बाद जो है खेत को कुछ सालों के लिए खाली छोड़ दिया जाता है। इसको कर्तन एवं दहन कृषि, कर्तन एवं दहन कृषि भी कहते हैं, ठीक है। और इसको अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नाम से जाना जाता है। अब यहाँ से क्वेश्चन अगर आप पूछा जाए कि एक बार फसल उगाने के बाद किस खेत के लिए कई सालों तक छोड़ दिया जाता है, वो किस कृषि के अंतर्गत आता है, तो वो कर्तन एवं जो है दहन कृषि के अंतर्गत आता है, ठीक है, जिसमें वनस्पतियों को जला करके राख कर दिया जाता है और जब इसमें राख मिश्रित होती है मिट्टी में तो ये मिट्टी कैसी हो जाती है, उर्वरक हो जाती है, ठीक है, उर्वरा शक्ति उसकी बढ़ जाती है। तो स्थानांतरित कृषि, कर्तन या एवं दहन, तो ये क्षेत्र हैं। यहाँ पर देखो अलग अलग नामों से किस प्रकार से जाना जाता है। अगर आपसे पूछा जाए कि निम्न में से बताइए भारत के किन राज्यों में जो है झूम कृषि होती है, तो आपको पता होनी चाहिए कि यहाँ पर जो कृषि होती है उत्तर पूर्व भारत में मेघालय, नागालैंड, मिजोरम आदि में झूम नाम से जाना जाता है इसे स्थानांतरित कृषि या कर्तन एवं दहन कृषि को झूम नाम से। बुंदेलखंड में वेवार नाम से आपसे पूछा जाएगा कि बुंदेलखंड में झूम कृषि को किस नाम से जाना जाता है, तब आपका उत्तर होगा वेवार। छत्तीसगढ़ में झूम कृषि को किस नाम से जाना जाता है, दीपा।
आंध्र प्रदेश में झूम कृषि को किस नाम से जाना जाता है? पोडू। मलेशिया में झूम कृषि को किस नाम से जाना जाता है? लदांग। और ब्राजील को किस नाम, ब्राजील में किस नाम से? तो रोका, है ना, रोका है ये, रोपा नहीं रोका, ठीक है। तो ब्राजील में रोका, मलेशिया में लदांग, आंध्र प्रदेश में पोडू, छत्तीसगढ़ में दीपा, बुंदेलखंड में बेबार। अब यहाँ से क्वेश्चन आपके कई प्रकार से बनेंगे। आपसे पूछा जाएगा कि मेघालय में झूम कृषि को किस नाम से जाना जाता है, तो झूम। स्थानांतरित कृषि को किस नाम से जाना जाता है, तो झूम कृषि। बुंदेलखंड में किस नाम से, तो बेबार। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है, ठीक है। और चलवासी पशुचारण में लोग अपने पशुओं के साथ चारे और पानी की तलाश में एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमते रहते हैं। भेड़, ऊंट, बकरियां, याक, मवेशी आदि जो है पालते हैं, जो इन लोगों की आवश्यकताओं को पूरा करते हैं। लद्दाख की चांपगा जनजाति, जम्मू कश्मीर के बक्करवाल, है ना, बक्करवाल ये कहाँ के हैं? जम्मू कश्मीर के चांपगा जनजाति है लद्दाख की। और हिमाचल, हिमाचल की जो है प्रदेश के गड्डी जलवासी, गड्डी चलवासी ये पशु चारक हैं। वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुपालन जो है बड़े पैमाने पर होता है। इस प्रकार की कृषि जो है का मुख्य उद्देश्य उत्पादनों को बेचना होता है। यह तीन प्रकार की होती है, वाणिज्यिक अनाज कृषि और मिश्रित कृषि और रोपण कृषि, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी, वाणिज्यिक कृषि में फसल उत्पादन और पशुचारण बड़े पैमाने पर होती है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। अगला है दोस्तों, वाणिज्यिक अनाज कृषि में एक फसल बड़े पैमाने पर उगाई जाती है, है ना। गेहूं और मक्का इस प्रकार जो है कि कृषि के प्रमुख जो है फसल हैं। इस प्रकार की कृषि में मशीनों का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार की कृषि में क्या होता है, मशीनों का प्रयोग किया जाता है। मिश्रित कृषि में खेती एवं पशुपालन दोनों किया जाता है। रोपण कृषि में चाय, चाय, कॉफी, केला, कपास, रबड़, काजू, गन्ना जैसी फसलों को उगाया जाता है। इन फसलों को नकदी फसल भी कहा जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ से जरूर बनता है दोस्तों, निम्न में से बताइए कौन सी फसल नकदी फसल है। तब आपको पता होनी चाहिए कि चाय नकदी फसल है, कॉफी, केला, कपास, रबड़, काजू, गन्ना, ये नकदी फसलें कहलाती हैं, ठीक है। कृषि के प्रकार का रेखीय चित्र देखो। एक तो कृषि का प्रवाह अगर देखें तो यहाँ पर आपको एक समझ में आ रहा होगा निर्वाह कृषि और एक वाणिज्यिक कृषि, ठीक है। इसको थोड़ा सा और जूम करके आपको बताएंगे कृषि के प्रकार। तो निर्वाह कृषि सबसे पहले है, तो निर्वाह कृषि और निर्वाह कृषि को एक तो निर्वाह कृषि और एक आदिम निर्वाह कृषि, ठीक है। अब आदिम निर्वाह कृषि को दो भागों में बांटा गया, एक तो स्थानांतरित कृषि और एक चलवासी पशुचारण, है ना। ये आदिम निर्वाह कृषि को बांटा गया। और यहाँ पर अगर देखें वाणिज्यिक कृषि को, तो वाणिज्यिक कृषि को तीन भागों में, एक तो वाणिज्यिक कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि, ये तीन भागों में इसको बांटा गया। तो ये कृषि के आपने प्रकार देखे। पालन देखें दोस्तों, विभिन्न प्रकार के जो पालन होते हैं, मधुमक्खी पालन और भी, तो कुछ किसान सिर्फ खेती नहीं करते, वे खाली समय में जानवरों को भी उनके उत्पादन के लिए पालते हैं। कोई कोई किसान तो सिर्फ जानवरों को पालते हैं। एक किसान जानवरों के उत्पादों को बाजार में बेचते हैं, जैसे मुर्गी पालन, मछली पालन, मधुमक्खी पालन इत्यादि प्रमुख जो है ये पालन होते हैं। अब ये चीज़ सबसे बड़ी और महत्वपूर्ण चीज़ है जो आपको याद रखनी है। यहाँ पर देखो रेशम कीट पालन, ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि रेशम या कीट पालन, रेशम कीट पालन को क्या कहा जाता है, तो सेरीकल्चर इसे कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेरी, ठीक है, सेरीकल्चर कहा जाता है। इस पालन में रेशम के कीड़ों को पाला जाता है, रेशम के कीड़ों से रेशम प्राप्त किया जाता है। तब ये चीज आपको याद रखनी है दोस्तों। तो रेशम कीट पालन है ना, रेशम कीट पालन को क्या कहा जाता है? सेरीकल्चर। अब यहाँ से क्या बनता है? रेशम, और रेशम के हम धागे देखते, रेशम के धागा बोले, हम बोलते ना ये रेशम का धागा है, तो हमें रेशम के धागे को सेरी को बांधना है, सेरी, शेर और सेरी, शेर से बना सेरी, तो हमें सेरी को बांधना है काय से? रेशम के धागे से। तो रेशम कीट पालन सेरीकल्चर। इस प्रकार से कुछ याद भी करने का प्रयास करेंगे। रेशम के कीड़े सहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि रेशम के कीड़े किस पेड़ पर पाले जाते हैं, तब आपका उत्तर होगा सहतूत के। रेशम एक प्रकार का क्या है? तो एक प्रकार का प्रोटीन होता है दोस्तों। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है, रेशम निम्न प्रकार से ये एक प्रकार का क्या है, तो ये प्रोटीन होता है। रेशम के प्रकार टसर, मूंगा, एरी और कोसा, ये चीज आपको याद रखनी है। आपसे पूछा जाएगा निम्न में से बताइए कौन सा रेशम का प्रकार है या फिर प्रकार नहीं है, तो या फिर पूछा जाएगा कि टसर, मूंगा, एरी और कोसा ये किसके प्रकार हैं, तब आपका उत्तर होगा रेशम के, ठीक है, टसर, मूंगा, एरी और कोसा, ये चीज याद रखनी है। नेक्स्ट देखें, भारत के कई स्थान जैसे बनारस, पोचमल, पोचमपल्ली, असम रेशम के कपड़ों के लिए जो है प्रसिद्ध हैं, है ना। मधुमक्खी पालन, तो मधुमक्खी पालन जो क्या हो जाता है, एपी कल्चर, ठीक है। अब मधुमक्खी का आपने छत्ता देखा होगा, छत्ता, और उससे क्या निकलता है, शहद, और शहद क्या करते हो, पीते हो, तो ए पी, क्या पी, शहद पी, तो एपी कल्चर, एपी कल्चर ये मधुमक्खी पालन से होगा, ठीक है। मधुमक्खियों को शहद के लिए पाला जाता है। जब किसी मधुमक्खी को पराग रस मिल जाता है तो वह अपने साथियों को नृत्य करके बताती है। क्या करके बताती है? नृत्य करके बताती है। भारत में मधुमक्खी पालने के लिए अक्टूबर से दिसंबर, ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों कई बार कि मधुमक्खी, भारत में मधुमक्खी पालने के लिए जो समय माना जाता है वो अक्टूबर से दिसंबर माना जाता है। एक क्वेश्चन यहाँ से आपका बन सकता है, ठीक है। मधुमक्खी पालन वहाँ अच्छा होता है जहाँ आसपास बाग बगीचे होते हैं। मधुमक्खी पालन के लिए लकड़ी के डिब्बों और चीनी के घोल की आवश्यकता होती है। तो ये सारी की सारी चीजें आपको यहाँ पर याद रखनी है, है ना। यहाँ से आपके दो तीन क्वेश्चन बनेंगे। मधुमक्खी पालन को क्या कहा जाता है, एपी कल्चर, एक क्वेश्चन बन जाएगा, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन आपको बनेगा कि जो है मधुमक्खी पालने का जो उपयुक्त समय है भारत में वो क्या है, तो अक्टूबर से दिसंबर है। ये चीज भी यहाँ से आपका बनेगा, ठीक है। तो ये मधुमक्खी पालन से संबंधित हो गई। बात कर लेते हैं दोस्तों मत्स्य पालन। मत्स्य पालन जो हो जाती है वो पीसी कल्चर कहलाती है, ठीक है। तो ये चीज आपको याद रखनी है, मत्स्य पालन पीसी कल्चर, ठीक है। अब मत्स्य है कोई मत्स्य तो उसको पीसने की कोशिश नहीं करना, पीसी है ना, मत्स्य पीसी, तो मत्स्य को पीसी नहीं करना, ठीक है। तो पीसी कल्चर, इस पालन में मछलियों को पाला जाता है। पाले जाने वाली प्रमुख मछलियां हैं रोहू, मांगुर, मासेर और कतला। इस पालन में झींगों को भी पाला जाता है। अगर आपसे पूछा जाएगा कि पाले जाने वाली प्रमुख मछलियों में से कौन सी नहीं है, तो आपको याद रख लेना है रोहू पाली जाती है, मांगुर, मासेर, कतला और झींगा, ठीक है, ये भी पाली जाती है। तो आपको मत्स्य पालन को सबसे पहले तो यही बनता है कि पीसी कल्चर इसे कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों केंचुआ पालन, बर्गी कल्चर, क्या कहा जाता है, बर्गी, ठीक है। अब यहाँ पर आपको याद रख लेना है दोस्तों केंचुआ पालन। अब केंचुआ की बात आई तो केंचुआ भी विभिन्न वर्गों के होते हैं, कोई छोटो छोटा केंचुआ होता है, कोई बड़ा होता है, कोई उससे भी बड़ा, तो इनको अलग अलग वर्गों में रखा गया, इसलिए बर्गी कल्चर, केंचुआ पालन बर्गी कल्चर, ठीक है। इसमें केंचुए पाले जाते हैं। इन केंचुओं को जैव निम्नीकरण कचरों के बीच छोड़ दिया जाता है, जिसे वे खाद में बदल देते हैं। केंचुओं को खेतों में छोड़ दिया जाता है, जिससे वे भुरभुरा बना देते हैं, इसलिए इनके इनको किसानों का मित्र कहा जाता है। तो यहाँ से आपके दो क्वेश्चन फिर क्लियर हो जाते हैं दोस्तों। सबसे पहले तो केंचुआ पालन को क्या कहा जाता है, बर्गी कल्चर, ठीक है। किसानों का मित्र किसे कहा जाता है, तब आपका उत्तर होगा केंचुओं को किसानों का मित्र कहा जाता है। तो ये चीज आपको यहाँ पर याद रखनी है। बात कर लेते हैं सिल्वी कल्चर। यह वन और वन उत्पादों से संबंधित है। इसमें वनों को बढ़ावा दिया जाता है, सिल्वी कल्चर, ठीक है, ये चीज याद रखनी है, ठीक है। अब यहाँ पर सिल भी आया है तो सिल, सिल जो बड़ी बड़ी सिल शिलाएं होती हैं ना, सिल होती हैं, वो कहाँ मिलती हैं, वनों में मिलती हैं, पहाड़ों में मिलती हैं। तो ये सिल्वी कल्चर वन और वन उत्पादों से संबंधित होगा, सिल्वी कल्चर, ठीक है। तो याद रख लेना। जल कृषि, तो जल कृषि को एक्वाकल्चर कहा जाता है। क्या कहा जाता है, एक्वाकल्चर। तो याद रख लेना दोस्तों कि जल कृषि को कहा जाता है एक्वाकल्चर। अब यहां से सिर्फ इतना लें आप एक, तो जल क्या है, जल पृथ्वी पर एकमात्र जीवन का मतलब स्रोत है। जल है तो हम बोलते जीवन है, तो जल एक जीवनदायिनी औषधि मानी जाती है, ठीक है। तो एक बोल देंगे एक्वाकल्चर, जल कृषि एक्वाकल्चर, ठीक है। इसमें जलीय जीव जंतुओं वनस्पतियों को पाला जाता है, जैसे मछली, झींगा, केकड़ा, समुद्री घास, शैवाल, ये जल कृषि है और इसे एक्वाकल्चर कहा जाता है, ये याद रख लेना है, ठीक है। कुक्कुट पालन को कहा जाता है पोल्ट्री, ठीक है, पोल्ट्री कहा जाता है कुक्कुट पालन को। इसमें मुर्गे, मुर्गियां, बतखों आदि को पाला जाता है। आपने देखा होगा ये पोल्ट्री हाउस बने होते हैं।
तो इनसे मांस अंडे प्राप्त किए जाते हैं पोल्ट्री से, तो कुक्कुट पालन पोल्ट्री, ठीक है। अगला देख लेते हैं दोस्तों, कृषि को प्रभावित करने वाले कारक। सभी जगह एक जैसी फसलें नहीं उगाई जाती, अलग-अलग फसलों के लिए अलग-अलग स्थलाकृति चाहिए, अलग-अलग तरह की मिट्टी चाहिए, जलवायु भी अलग-अलग होनी चाहिए। कृषि को प्रभावित करने वाले कारक हैं। सबसे पहले तो होती है क्या, स्थलाकृति। अलग-अलग स्थलाकृतियों में अलग-अलग फसलें बोई जाती हैं। गेहूं, चावल, जौ, मक्का समतल मैदानों में अधिक होते हैं। पहाड़ों पर कुछ किस्म के चावल और मक्का उगाए जाते हैं। तटीय क्षेत्रों में चावल की खेती ज़्यादा होती है। तो ये चीज़ याद रखनी है दोस्तों। अगर आपसे पूछी जाती है मैदानी भागों में जो है उपयुक्त जो कृषि है, उपयुक्त जो फसल है वो कौन सी है, तब आपको पता होना चाहिए गेहूँ, चावल, जौ, मक्का ये समतल मैदानों में उगाए जाते हैं, ठीक है। तो जो है कृषि को प्रभावित करने वाला सबसे प्रमुख और पहला जो होगा वो स्थलाकृति होगा, ठीक है। ये अब अगला है दोस्तों मिट्टी।
चीज़ याद रखनी है।
अलग-अलग फसलें अलग-अलग तरह की मिट्टियों में उगती हैं, ठीक है। चावल और गेहूं को जलोढ़ मिट्टी चाहिए। कपास के लिए काली मिट्टी उपयुक्त है, काली मिट्टी में गन्ना भी उगता है। बलुई मिट्टी में ज्वार बाजरा उगाए जाते हैं। तो मिट्टी की बात करें तो अलग-अलग फसलें अलग-अलग तरह की मिट्टियों में उगती हैं। चावल और गेहूं को जलोढ़ मिट्टी चाहिए, ठीक है। और कपास के लिए काली मिट्टी उपयुक्त होती है, है ना। काली मिट्टी में गन्ना भी उगता है और बलुई मिट्टी में ज्वार बाजरा उगाए जाते हैं। यहाँ से आपके कई प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले तो एक प्रश्न कई बार जो पूछा जाता है कि कपास के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है, तब आपका उत्तर होगा काली मिट्टी, ठीक है। चावल और गेहूं के लिए होती है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। और काली मिट्टी में गन्ना भी उगाया जाता है। और ज्वार और बाजरे के लिए जो मिट्टी उपयुक्त होती है वो बलुई मिट्टी होती है। ये चीज़ भी याद रखनी है। जलवायु की बात कर लो, विभिन्न फसलों के लिए विभिन्न जलवायु चाहिए। चावल बारिश वाले क्षेत्रों में उगाया जाता है, गेहूं के लिए बारिश की आवश्यकता नहीं होती। ज्वार और बाजरा गर्म और शुष्क क्षेत्रों में होते हैं, ठीक है। ये चीज़ भी पूछा जाता है दोस्तों, ज्वार और बाजरा जो है ये किन क्षेत्रों में उगते हैं, तो गर्म और शुष्क क्षेत्रों में उगते हैं, ठीक है, ज्वार और बाजरा, ठीक है। ये चीज़ याद रखनी है। वर्षा सबसे ज़्यादा कृषि को प्रभावित करती है। अगर आपसे पूछा जाएगा निम्न में से बताइए कौन कृषि को सर्वाधिक प्रभावित करती है, तो वर्षा करती है, ठीक है। अब यहाँ हमने पढ़ लिए क्या कृषि को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं, तो स्थलाकृति है, ठीक है, मिट्टी है, जलवायु है, ये चीज़ आपको याद रखनी है यहाँ पर। अगला देख लेते हैं फसलों के प्रकार। विभिन्न जलवायु कारकों, ताप, आर्द्रता एवं वर्षा के आधार पर भारत में दो प्रमुख प्रकार की जो है फसलें पाई जाती हैं। एक तो होती है रबी की फसल और एक होती है खरीफ की फसल। एक क्वेश्चन आपका हर एग्जाम में यहाँ से पूछा जाता है दोस्तों। ये होती है रबी की फसल और ये है खरीफ की फसल। इसको अच्छे से आपको पढ़ना है। इसकी जो रबी की बुआई होती है, ये फसलें शरद ऋतु यानी कि अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं रबी की फसलें, ठीक है। और खरीफ की फसलें ये वर्षा ऋतु जून जुलाई में बोई जाती हैं। ये चीज़ याद रखनी है। आपसे पूछा जाता है हमेशा कि रबी की फसलें कब बोई जाती हैं, तो अक्टूबर नवंबर में बोई जाती हैं। और खरीफ की कब बोई जाती हैं, जून जुलाई में बोई जाती हैं। ये कब काटी जाती हैं, तो ये मार्च अप्रैल में काटी जाती हैं। ये खरीफ की फसलें कब काटी जाती हैं, तो अक्टूबर नवंबर में काटी जाती हैं, है ना। ये रबी की फसलें कौन कौन सी हैं, गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी, ये जो है रबी की फसलें हैं। खरीफ की फसलें कौन कौन सी हैं, चावल, मक्का, कपास, प्याज, मूंगफली, ये खरीफ की फसलें हैं। तो रबी की फसलें और खरीफ की फसलों में से आपका एक क्वेश्चन बनेगा, यहाँ से आपको याद रखना है, ठीक है। अप्रैल से जून तक के महीनों में खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूजा, तुरई, लौकी इत्यादि फसलें उगाई जाती हैं। इन्हें कहा जाता है जायद फसलें। अब यहाँ आपको तीन प्रकार की जो है फसलें समझना है दोस्तों। निम्न में से बताइए कौन सी जायद फसल है, तो आपको पता होनी चाहिए खीरा, ककड़ी, तरबूज, खरबूज, तुरई, लौकी आदि, ये जायद फसलें कहलाती हैं, ठीक है। और रबी की फसलें आपको पता हो गई कि गेहूं, चना, मटर, सरसों, अलसी, ये रबी की फसल हो गई, ठीक है। खरीफ की फसल देख ली, चावल, मक्का, कपास, प्याज, मूंगफली, ये खरीफ की फसलें हो गई। तो ये फसलों के बारे में भी आपको याद रखना है। विदेशी फसलें देखो, आज हम जिन सब फल सब्जियों फसलों आदि का अपने भोजन में उपयोग करते हैं, वे सेब पहले से ही भारत में नहीं उगती थीं। इनमें से कुछ संसार के अलग देशों से, अलग अलग क्षेत्रों से भारत में लाई गई और हमारे भोजन का अहम अंग बन गई, है ना। फसल देखो, गेहूं तो उत्तर पश्चिमी एशिया इसका प्रमुख क्षेत्र माना जाता है। चना उत्तर पश्चिमी एशिया, आलू दक्षिण अमेरिका का, ठीक है, और टमाटर दक्षिण अमेरिका, मिर्च दक्षिण अमेरिका, मूंगफली दक्षिण अमेरिका का, अमरूद दक्षिण अमेरिका, मक्का मैक्सिको, मटर यूरोप, गोभी यूरोप, सोयाबीन चीन, पपीता अमेरिका, कॉफी अफ्रीका, बाजरा अफ्रीका, भिंडी अफ्रीका। ये अलग अलग सभी क्षेत्रों की ये फसलें हैं, ठीक है। और भी चीजें जानते हैं, रेशे या फिर तंतु। प्राकृतिक रेशे जानवर और पेड़ पौधों से मिलते हैं। प्राकृतिक रेशे, रेशे कृत्रिम भी होते हैं, अर्थात रसायनों से बनाए जा सकते हैं। रेशे या तंतुओं से धागे और धागों से वस्त्र बनाए जाते हैं। जानवरों से प्राप्त रेशे को जांतव रेशे कहते हैं। ये दो प्रकार के होते हैं, एक तो ऊन और एक रेशम। ये जानवरों से प्राप्त रेशे हैं। अगर आपसे पूछा जाएगा निम्न में से बताइए कौन सा जानवरों से प्राप्त रेशे हैं, तो एक तो रेशम, एक ऊन, इन्हें जांतव रेशा कहा जाता है, ठीक है। ऊन की बात कर लेते हैं, ये हमें भेड़, बकरी, ऊंट, याक, लामा आदि जानवरों से मिलते हैं, ठीक है। ऊन का मुख्य स्रोत भेड़ है। भेड़ों से ऊन गर्मियों के मौसम में उतारी जाती है।
ताकि वे गर्मी को बर्दाश्त कर सकें, है ना। एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि भेड़ों से जो ऊन है वो गर्मियों में ही क्यों उतारा जाता है, तब आपका उत्तर क्या होता है? ताकि वे गर्मी को बर्दाश्त कर सकें। जब हम ऊन उतारने, उतारते हैं तब भेड़ों को कोई कष्ट नहीं होता, क्योंकि उनकी त्वचा की ऊपर की परत क्या होती है? मृत कोशिकाओं से बनी होती है। पश्मीना और अंगोरा ऊन बकरियों से प्राप्त की जाती है, है ना। पश्मीना और अंगोरा जो ऊन होती है वो बकरियों से प्राप्त की जाती है। बात कर लेते हैं दोस्तों रेशम के बारे में। रेशम हमें रेशम के कीड़ों से मिलता है। पौधों से मिलने वाले रेशों को पादप रेशा कहते हैं। रेशे जूट और कपास हैं, ठीक है। तो ये इन्हें क्या कहा जाता है? पादप रेशा, जूट और कपास को। तो आपने देख लिया यहाँ पर कि जानवरों से प्राप्त रेशा कौन है? ऊन और रेशम, ये जानवरों से प्राप्त हैं। पादपों से प्राप्त हैं तो जूट और कपास ये पादप से प्राप्त हैं, ठीक है। और जूट यह हमें पटसन और फ्लैक्स पौधे से मिलता है, पटसन और फ्लैक्स पौधे से मिलता है। पटसन पौधों के लिए बहुत पानी बहुत चाहिए, इसलिए इसकी खेती बिहार, पश्चिम बंगाल और असम में होती है, है ना। पटसन को सुनहरा रेशा भी कहा जाता है, ये क्वेश्चन यहाँ से भी पूछा जाता है तो कि सुनहरा रेशा किसे कहा जाता है, तब आपका उत्तर होगा पटसन को, ठीक है। तो ये चीज भी आपको याद रखनी है। और भी देख लो कपास के बारे में, इसके लिए काली मिट्टी और उष्ण जलवायु आवश्यक है, है ना। कपास के लिए काली मिट्टी होनी चाहिए सबसे पहले और उष्ण जलवायु। यहाँ से दो क्वेश्चन आपके बनेंगे। सबसे पहला तो बनता है कपास के लिए उपयुक्त मिट्टी कौन सी है, तो काली मिट्टी, और कपास के लिए उपयुक्त जलवायु कौन सी है, तो उष्ण जलवायु, ठीक है। इसके लिए कम से कम 200 पाला रहित दिन होने चाहिए। यह गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में उगाई जाती है। जो रेशे रसायनों से बनते हैं उन्हें कृत्रिम रेशा कहा जाता है। रेयान लकड़ी की लुगदी से बना गया पर यह मानव निर्मित रेशा है। रेयान है ना, लकड़ी की लुगदी से बनाया गया पर यह मानव निर्मित रेशा है। नायलॉन पूर्ण रूप से बनाया गया कृत्रिम रेशा है। इसका प्रयोग रस्सी बनाने में, जो है तंबू बनाने में, टूथ ब्रश बनाने में, पर्दे आदि बनाने में किया जाता है। और अन्य कृत्रिम रेशे हैं पॉलीएस्टर, एक्रेलिक, एक कृत्रिम ऊन है, ठीक है, कृत्रिम ऊन आदि। तो ये सारे के सारे हैं। रेयान लकड़ी की लुगदी से बनाया गया यह मानव निर्मित रेशा है, ठीक है। नायलॉन भी है, अन्य कृत्रिम रेशा पॉलिएस्टर और एक्रेलिक है, ये कृत्रिम रेशे हो जाती है। अब दोस्तों हम बात करते हैं मृदा या फिर मिट्टी की। पृथ्वी की सतह पर पाए जाने वाले दानेदार कणों की पतली परत मृदा कहलाती है। इसका निर्माण चट्टानों से प्राप्त खनिजों और जैव पदार्थों एवं भूमि पर पाए जाने वाले खनिजों से होता है, है ना। और मृदा के कार्य देखो, एक अनेक जीवों का आवास है। यह पौधों को जकड़ कर रखती है, यह पौधों को जल और पोषक तत्वों की आपूर्ति करती है। मृदा परिच्छेदिका मृदा अनेक परतों से बनी होती है। इन सभी परतों का गठन, रंग, गहराई और रासायनिक संगठन अलग होता है। सबसे ऊपरी परत में ह्यूमस और खनिज पाए जाते हैं, इसलिए इसका रंग जो है गहरा होता है। सी यही परत उपजाऊ होती है। कौन सी? सबसे ऊपरी परत जो है ये ह्यूमस और खनिज पाए जाते हैं इसमें। अगर आपसे कभी पूछा जाए कि ह्यूमस और खनिज कहाँ पाए जाते हैं तो ऊपरी परत में, ठीक है। और इसका रंग गहरा होता है, यही परत उपजाऊ भी होती है। दूसरी परत कठोर होती है, इसमें ह्यूमस कम होता है पर खनिज खनिज ज़्यादा। तीसरी परत पत्थरों की होती है। चौथी परत आधार सेल पाए जाते हैं ही मिट्टी को उसका रंग प्रदान करती है, ठीक है। बात कर लेते हैं मृदा के प्रकार की। तब दोस्तों भारत में पाई जाने वाली प्रमुख मृदा है जलोढ़, लाल, काली, लेटराइट एवं मरुस्थलीय, ठीक है। सबसे पहले हम जलोढ़ मृदा के बारे में जानेंगे। इस प्रकार की मृदा मैदानों और नदी घाटियों में पाई जाती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि मैदान और नदी घाटियों में कौन सी मृदा पाई जाती है तो जलोढ़ मृदा पाई जाती है, ठीक है। और इस प्रकार की मृदा में लगभग सभी प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं जलोढ़ मृदा में, ठीक है। और जो है उगाई जाने वाली जो प्रमुख फसलें हैं गेहूं, चावल, दलहन, तिलहन, कपास, गन्ना, ये उगाई जाती हैं। बात कर लेते हैं काली मृदा की। यह मृदा गुजरात, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु में पाई जाती है काली मृदा। उगाई जाने वाली प्रमुख फसल है कपास, ठीक है, इसको कपासी मृदा भी कहा जाता है। और लाल मृदा देखो, यह मृदा दक्षिण भारत के पूर्वी क्षेत्रों में पाई जाती है। लोहे की अधिकता के कारण इसका रंग लाल होता है। सिंचाई की सुविधा से इसमें धान, आलू, कपास उगाए जा सकते हैं। लेटराइट मृदा, यह मृदा वहाँ पाई जाती है जहाँ वर्षा अधिक होती है। लेटराइट मृदा, यहाँ यह मृदा खेती के लिए अच्छी नहीं होती, लेटराइट। मरुस्थलीय मृदा, शुष्क मृदा, यह मृदा शुष्क अर्ध शुष्क स्थानों में पाई जाती है। राजस्थान और लद्दाख यह मृदा पाई जाती है, है ना, शुष्क अर्ध शुष्क स्थानों में मरुस्थलीय मृदा। मृदा का निम्न निम्नीकरण, मृदा निम्नलिखित कारणों से खराब हो जाती है। जंगल काटने से, उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से, अत्यधिक वर्षा और बाढ़ से, भूस्खलन से, अतिचारण चारागाहों के ज़्यादा प्रयोग से, एक ही तरह की फसल जो है बार बार उगाने से मृदा का निम्नीकरण होता है। आपसे पूछा जाएगा कि निम्न में से बताइए कौन सा मृदी मृदा का निम्न निम्नीकरण का कारण है, तब आपको ये कारण पता होनी चाहिए, ठीक है। बात कर लेते हैं मृदा संरक्षण की। तो मृदा को निम्न उपायों से संरक्षित रखा जाता है। सबसे पहले हम देखेंगे कि ज़्यादा से ज़्यादा पौधे लगाकर, उर्वरकों एवं कीटनाशकों का कम उपयोग करके, अतिचारण कम करने से, बांध बनाकर, अलग-अलग समय पर भिन्न-भिन्न फसलें उगाकर, है ना, ये मृदा संरक्षण इसमें किया जा सकता है। अब दोस्तों हम देखेंगे भारत की प्रमुख फसलें।
और उनसे संबंधित राज्य। तो गेहूँ से संबंधित जो राज्य है, प्रमुख जो फ़सलें हैं, उत्तर प्रदेश से संबंधित है ना, जौ उत्तर प्रदेश, बाजरा राजस्थान, प्रमुख फ़सल जो है यहाँ पर बात हो रही, ज्वार महाराष्ट्र, मक्का आंध्र प्रदेश, दालें महाराष्ट्र, गन्ना उत्तर प्रदेश, ठीक है, चाय असम, कॉफी कर्नाटक, कपास गुजरात, जूट पश्चिम बंगाल और रबड़ केरल। तो ये इन फ़सलों के लिए प्रसिद्ध माने जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये दिया है। भारत की प्रमुख फल देखो, संतरा के लिए जाना जाता है नागपुर प्रसिद्ध है, काजू के लिए जाना जाता है गोवा, ठीक है, लीची के लिए देहरादून, सहारनपुर और मुजफ्फरपुर, ठीक है, ये लीची के लिए जाना जाता है। अल्फांसो, अल्फांसो आम की एक प्रजाति है रत्नगिरी महाराष्ट्र, सहतूत अमृतसर, ठीक है, सहतूत अमृतसर, अंगूर के लिए नासिक, स्ट्रॉबेरी के लिए महाबलेश्वर, अनानास के लिए सिलीगुड़ी, केला के लिए जलगांव, चीकू के लिए दहानू महाराष्ट्र, सेब के लिए कोटा गढ़ हिमाचल प्रदेश और अमरूद के लिए इलाहाबाद। ये फ़सलें हैं अलग अलग जिनके लिए संबंधित राज्य और क्षेत्र हैं, ठीक है। भारत के प्रमुख मसाले काली मिर्च केरल, इलायची केरल, ठीक है, ये चीज आपको याद रखनी है। लौंग के लिए जाना जाता है केरल, दालचीनी के लिए केरल, तेज पत्ता के लिए केरल, अदरक के लिए आंध्र प्रदेश, हल्दी के लिए आंध्र प्रदेश, धनिया के लिए राजस्थान, जीरा के लिए राजस्थान, मेथी के लिए राजस्थान और केसर जम्मू कश्मीर, सौंफ पंजाब, लहसुन हरियाणा और अजवाइन बिहार और सरसों उत्तर प्रदेश। ये जो है अपन ने मसाले भी देख लिए, फसलें भी देख लिए, यहाँ पर ये अलग अलग क्षेत्रों में होता है और केरल को मसालों का घर भी कहा जाता है, ठीक है। तब दोस्तों अब हम यहाँ पर हमने पूरा का पूरा जो कृषि से संबंधित अध्ययन है, कृषि से संबंधित जो भी आपके प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जो भी आपकी संभावना रहती है, उनसे संबंधित यहाँ पर महत्वपूर्ण जो है टॉपिक पर हमने अध्ययन किया। अब हम इससे संबंधित कुछ प्रश्न हैं उनके बारे में जानेंगे, ठीक है। अब दोस्तों आपको फटाफट से उत्तर बताना है, कृषि किस प्रकार की क्रिया है, प्राथमिक, द्वितीयक, चतुर्थक या फिर तृतीयक। तो कृषि किस प्रकार की क्रिया मानी जाती है, प्रश्न क्रमांक एक का उत्तर, तब आपका बिल्कुल सही आंसर होगा क्या, प्राथमिक, यानी कि ए नंबर, ठीक है। मिट्टी को जोतना क्यों आवश्यक है? इससे मिट्टी की नमी खत्म हो जाती है, इससे मिट्टी के अंदर के पोषक तत्व ऊपर आ जाते हैं, इससे मिट्टी में खाद मिल जाती है, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मिट्टी को जोतना आवश्यक है, हमने अभी पढ़ा था कि इससे मिट्टी के अंदर पोषक तत्व ऊपर आ जाते हैं, वी नंबर, ठीक है। अगला देख लो, बीजों के बीच उचित दूरी से बीजों को क्या होता है, पर्याप्त सूर्य का प्रकाश मिलता है, पर्याप्त मात्रा में पोषक तत्व मिलते हैं, उचित मात्रा में पानी मिलता है। तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा, बीजों के बीच उचित दूरी से बीजों को सब कुछ पर्याप्त पोषक तत्व भी मिलता है, सूर्य का प्रकाश और पानी भी मिलता है। हरी खाद कैसे तैयार की जाती है? अभी हमने पढ़ा था दोस्तों, गोबर की खाद, हरी खाद, कंपोस्ट खाद। तो हरी खाद कैसे तैयार की जाती है? वो की जाती है मूंग, उड़द जैसी फ़सलों को उगाकर, है ना। सी नंबर आपका बिल्कुल यहाँ पर सही हो जाएगा, हरी खाद तैयार की जाती है। निम्न में से किसके द्वारा नाइट्रोजन का स्थिरीकरण होता है? कवकों के द्वारा, शैवालों के द्वारा, दोनों के द्वारा या फिर दोनों में से किसी के द्वारा नहीं। तो आपको बताना है, हमने पढ़ा था कि नाइट्रोजन का जो स्थिरीकरण होता है वो किसके द्वारा होता है? केवल शैवालों के द्वारा, यानी कि जो आपका बी नंबर है वो यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से सिंचाई का सबसे अच्छा तरीका क्या है? जलकूप, कुएँ, छिड़काव तंत्र या फिर ड्रिप तंत्र। हमने पढ़ा था कि ड्रिप तंत्र में क्या होता है, बूंद बूंद पानी पौधे को पहुँचता है और ये इसमें पानी वेस्ट नहीं होता। तो सबसे अच्छा जो तरीका वो ड्रिप तंत्र है, डी नंबर। ठीक है, टू फोर डी क्या है दोस्तों? टू फोर डी के बारे में हमने जाना था, कीटनाशक है, सिंचाई मशीन है, खरपतवार नाशक है, उर्वरक है। तो हमने बताया था कि जो फसलों में अनावश्यक रूप से कुछ पौधे ऊँग आते हैं, कुछ खरपतवार ऊँग आता ही है, उन खरपतवार को नष्ट करने के लिए टू फोर डी का प्रयोग किया जाता है और एक खरपतवार नाशक कहलाता है। लद्दाख की चांपगा जनजाति किस प्रकार की कृषि करती है? तो आपको पता है कि ये जो प्रश्न क्रमांक आठ का उत्तर हो जाएगा वो किस प्रकार की करती है। सभी लोग आंसर बताएँगे। जो चांपगा जनजाति है ये चलवासी पशुचारण है ना, डी नंबर यहाँ पर सही हो जाएगा। सुमेलित कीजिए, बुंदेलखंड में जो है स्थानांतरित कृषि को क्या कहा जाता है? तब हमने पढ़ा था बेबार। ठीक है, मलेशिया में क्या कहा जाता है? तो मलेशिया में हमने पढ़ा था क्या कहा जाता है? लदांग। ब्राजील में क्या कहा जाता है? रोका। और उत्तर पूर्व भारत में क्या कहा जाता है? झूम। ठीक है, ये स्थानांतरित कृषि को कहा जाता है अलग अलग प्रकार से। आपसे सामान्य सा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि स्थानांतरित कृषि को बुंदेलखंड में क्या कहा जाता है, तब आपका उत्तर होगा बेबार। ठीक है, ये पढ़ना है। टसर, मूँगा, एरी और कोसा ये किसके उदाहरण हैं? तो हमने पढ़ा था कि टसर, मूँगा, एरी और कोसा ये जो उदाहरण है वो रेशम की किस्मों के हैं, यानी कि बी नंबर यहाँ पर सही होगा। रेशम होता है एक प्रकार का क्या होता है? वसा, प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट या विटामिन। रेशम एक प्रकार का क्या होता है? तो हमने पढ़ा था, क्या पढ़ा था कि जो रेशम होता है एक प्रकार का प्रोटीन, यानी कि सी नंबर यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर होगा। भारत में मधुमक्खियों को पालने का जो सही समय है वो कौन सा है? जून, जुलाई, जनवरी, फरवरी, अक्टूबर से दिसंबर या मार्च। तो मधुमक्खियों को जो पालने का समय माना जाता है वो कौन सा माना जाता है?
अक्टूबर से दिसंबर, यानी कि सी नंबर आपका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट होगा। निम्न कथनों में से कौन सा कथन असत्य है? केंचुआ पालन वर्मी कल्चर कहलाता है। रेशम के कीड़े सहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। कृषि को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला कारक जलवायु है या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो निम्न कथनों पर असत्य कथन बताना है प्रश्न क्रमांक तेरह का, तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? विकल्प नंबर डी, यानी कि कोई भी असत्य नहीं है। ठीक है, केंचुआ पालन को वर्मी कल्चर, ठीक है, और वर्मी कल्चर जिसे हमने बर्गी कल्चर पढ़ दिया था, तो रेशम के कीड़े सहतूत के पेड़ों पर पाले जाते हैं। कृषि को सबसे ज़्यादा प्रभावित करने वाला कारक जलवायु है, तो ये पूरे के पूरे सही हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लो दोस्तों, ज्वार और बाजरा कहाँ उगते हैं? समतल मैदानों में, शुष्क क्षेत्रों में, पहाड़ी क्षेत्रों में या तटीय मैदानों में। ज्वार और बाजरा कहाँ उगते हैं? प्रश्न क्रमांक चौदह का आंसर हमें बताना है यहाँ पर। तब आपका बिल्कुल सही आंसर क्या हो जाएगा? शुष्क क्षेत्रों में, गर्म एवं शुष्क क्षेत्रों में उगते हैं ज्वार और बाजरा, है ना, तो सी नंबर। सुमेलित कीजिए, मूंगफली, मटर, पपीता ये कहाँ के मतलब प्रमुख फसल मानी जाती है? प्रश्न क्रमांक पंद्रह का उत्तर, और पंद्रह का आपका बिल्कुल सही हो जाएगा बी। बी यानी कि एक का आपका उत्तर होगा टू, टू का होगा थ्री, है ना, और तीन का होगा चौथा, और बाजरा अफ्रीका, इस प्रकार से। ठीक है, नेक्स्ट देख लो, निम्न में से किसको सुनहरा रेशा कहा जाता है? तो आपको पता है दोस्तों कि जो सुनहरा रेशा कहा जाता है वो किसे कहा जाता है? जूट या फिर पटसन। पटसन से जूट प्राप्त होता है, तो पटसन इसका सही उत्तर होगा। निम्न में से कौन से पादप रेशे हैं? अभी हमने पादप रेशे पढ़े हैं, है ना, कुछ कृत्रिम रेशे, कुछ जो है जंतुओं से प्राप्त रेशे। तो आपको पता है कि जूट और कपास ये पादप रेशे कहलाते हैं, और रेशम और ऊन ये जंतुओं से प्राप्त रेशे कहलाते हैं। भेड़ों से उन ऊन गर्मियों में क्यों उतारा उतारी जाती है? गर्मियों में उनकी कीमत ज़्यादा मिलती है ताकि भेड़ें गर्मी को बर्दाश्त कर सकें। गर्मियों में भेड़ों पर ऊन ज़्यादा होती है, उपरोक्त सभी। तो प्रश्न क्रमांक अठारह का आपका जो उत्तर होगा कि ताकि भेड़ें गर्मी को बर्दाश्त कर सकें, और बी नंबर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा। मिट्टी की सबसे ऊपर की परत काली होती है, क्योंकि क्यों होती है? इसमें ह्यूमस और खनिज पाए जाते हैं, इसमें पत्थर पाए जाते हैं, इसमें आधार सेल पाए जाते हैं, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो मिट्टी की सबसे जो ऊपर की परत होती है वो काली क्यों होती है? तो हमने पढ़ा था कि इसमें ह्यूमस और खनिज पाए जाते हैं, इस कारण ए नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला देख लेते हैं, निम्न में से कौन सी मिट्टी सिंचाई के बाद उपजाऊ बन जाती है? तो कौन सी बन जाती है सिंचाई के बाद?
बीस का आंसर बताना है तो बिल्कुल आंसर क्या हो जाएगा आपका? लाल मिट्टी, लाल यानी कि सी नंबर। इनमें से कपासी मृदा किसे कहते हैं? ट्वेंटी वन का आंसर बताना है और कपासी मृदा जो कहा जाता है वो कहा जाता है काली मिट्टी को, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने कृषि के बारे में विस्तृत अध्ययन किया इस वीडियो में और उसके प्रश्न जो अभ्यास प्रश्न थे उनके बारे में भी पढ़ा। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से बताएं, वीडियो को शेयर भी करना है। बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने कृषि को पढ़ लिया है और सभी के सभी जो सारे के सारे प्रश्न हैं वो आपको क्लियर हो गए होंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, वीडियो आपके लिए उपयोगी होगा, ठीक है। तो सभी लोगों को कमेंट जरूर बताना है और सभी लोगों को वीडियो को लाइक करके शेयर करना है। जो भी साथी नए हैं वो सब्सक्राइब कर लेना। इसी प्रकार से आपके कई जो है वीडियो आने वाला है। तो आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद।